So guys, कैसे हो आप से भी लोग उमीद हैं, आप से भी लोग ठीक होंगे, तो बहुत सारे comments आ रहे हैं मुझे कि by Battlegrounds Mobile India launch हो चुका हैं और हमें अपने Redmi 8A Dual में Battlegrounds Mobile India खेलना है without any lag issue और without any frame drop, okay? तो इस वीडियो में आपको यहीं पता होगा कि आप अपने Redmi 8A Dual में Battlegrounds Mobile India कैसे खेल सकते हो अगर आपके फोन में 2GB की RAM है तब भी आप खेल सकते हो without any lag issue, without any frame drop, okay? अगर आपको नहीं पता कि Battlegrounds Mobile India कैसे download करें तो आप में इसे comment section में पूछ सकते हो, मैं आपके लिए वीडियो बना दूँगा वाले option पर क्लिक करनी है, इस पर क्लिक करनी के बाद यहां पर आपको MIUI वर्जन पर 6 बार टैब करना है, जिससे आपके developer options जो है, enable हो जाएंगे, फिर 6 बार टैब करके आपको back जाना है, back जाने के बाद यहां पर आपको additional settings का एक option देखनी को मिलेगा, यहां पर आपको arrow की step by step, इस पर आपको click करनी है, इस पर click करनी के बाद यहां पर आपको scroll on करना है, यहां पर आपको developer options का एक option देखनी को मिलेगा, इस पर आपको click करनी है, इस पर click करनी के बाद यहां पर आपको आपको सामनी कुछ ऐसा interface आयागा, यहां पर आपको scroll on करना है, यहां पर आपक ये feature enable हो जाएगा जैसे आप game को open करोगे background में कोई भी process नहीं होगी और caches जो होगी वो भी clear हो जाएगी background में और कोई भी task background में नहीं होगा जो दूसरी trick है वो कुछ ऐसी है आपको अपने phone की settings open करनी है settings open करने के बाद यहाँ पर आपको scroll down करना है यहाँ पर आपको एक option देखने को मिलेगा special features का यहाँ पर आपको arrow की मदद से सब कुछ दिख रहा होगा step by step इस पर आपको click करनी है इस पर click करनी के बाद यहाँ पर आपको एक option देखने को मिलेगा light mode का ओगे इस पर आपको click करनी है लेकिन यह सिर्फ उन phones में है जिनमें MIUI 12 updated version है जिनमें MIUI 12 के पहले वाले version है MIUI 11, MIUI 10 और MIUI 9 वगेरा उनमें यह feature नहीं देखने को मिलेगा यह सिर्फ MIUI 12 में देखने को मिलेगा ओगे तो यहाँ पर आपको क्या करना है आपको light mode पर click करनी है इस पर click करनी के बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ ऐसा interface आएगा यहा बड़े देखने को मिलेंगे आपको और जो apps हैं वो थोड़ी कम हो जाएंगी और आपको क्या करना है आपको अपनी Battlegrounds Mobile India light mode में add कर दीनी है फिर आप उसे light mode में खेल सकते हो और आपकी game में कोई भी frame drop और lag issue नहीं आएगा light mode को off करने के लिए आपको क्या करना है आपको अपनी settings में जाना है settings में जाने के बाद यहाँ पर आपको special features में फिर से जाना है और यहाँ पर आपको light mode पर click कर दीनी है और यहाँ पर आपको turn off light mode लिखा हुआ आएगा इस पर आपको click कर दीनी है और आपको phone जो है normal हो इस पर किलिक करने के बाद यहाँ पर गेम टरबो पर किलिक करनी है और यहाँ पर हमें अपना Battlegrounds Mobile India एड़ कर देना है इसमें एड़ करने के बाद आपका जो Battlegrounds Mobile India है वो स्मूथ चलेगा और कोई भी लैग नहीं आएगा गेम में अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सबस्क्राइब करकी बैल आइकन को भी इनेवल कर देना मैं आपको अंगली वीडियो में तब तक के लिए बाबाए